हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Rup Fashion Point में। दोस्तों आज हम आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत design लेकर आए हैं। दोस्तों आप इस design को स्लीव्स में या फिर Trouser की मोरी में या फिर आप कुर्ती के दामन में बना सकते हैं और हम इस design को आस्तीन में बनाएंगे। तो आस्तीन में बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़ा लिया हुआ है, साथ ही एक इस तरीके से बुकरम ली हुई है। देखिए इसकी चौड़ाई 3 इंच है और लंबाई ज़्यादा से ज़्यादा ली हुई है, वैसे तो कम यूज़ होने वाली है यहाँ पर, लेकिन हमने थोड़ी ज़्यादा ले रखी है। इसी प्रकार से हमने एक दूसरी प्रकार की बुकरम ले रखी है जिसकी चौड़ाई यहाँ पर 5 इंच है। तो पहले हम इसमें पैटर्न काटेंगे और ये हमारी स्लीव्स की कटिंग करी हुई है। तो पैटर्न को काटने के लिए हमने यहाँ पर एक स्केल लिया हुआ है जिसकी चौड़ाई यहाँ पर 1 इंच है। इसको हम इस तरीके से बुकरम के बिल्कुल बीचों बीच रखेंगे और रखने के बाद इस तरह पेन से निशान लगा देंगे। तो ये हमने इस तरह निशान लगा दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके बीच सेंटर में जितनी ये चौड़ाई है इसके बीच सेंटर में भी एक निशान सीधा लगाएंगे। और ये निशान लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको लेनी है एक इस प्रकार की चूड़ी। हो सकता है छोटी बड़ी हो तो कोई बात नहीं, चलेगी। अब आपको इस चूड़ी को किस तरह यूज़ करना है, देखिए इस तरह से आपको पैटर्न के ऊपर यहाँ पर रखनी है। ये हमने इस तरह यहाँ पर निशान लगा दिया है। अब आपको क्या करना है, दूसरा का जो चूड़ी रखनी है आपको इस तरह से यहाँ पर रखनी है। और अब हम इसकी कटिंग करेंगे सेम निशान पर। अब हम लेंगे अपनी दूसरी वाली बुकरम और इस दूसरी वाली बुकरम पे अपने इन दोनों पैटर्नों को सेट करेंगे। कैसे करेंगे देखिए, इस तरीके से सेट करना है दोस्तों कि इसकी जो बीच की चौड़ाई है, मतलब पैटर्न तो आपको दिख ही रहे होंगे क्योंकि सेम कलर है इस वजह से थोड़ा कम दिख पा रहे हैं, लेकिन मैं फिर भी आपको बता दे रहा हूँ। इसकी जो बीच की चौड़ाई है लगभग 1 इंच से 1.25 इंच तैयार हो, और आप चाहें तो इसे 1.5 इंच भी कर सकते हैं और 2 इंच भी कर सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा लगता है 1.25 इंच में। तो हम यहाँ पर इसकी बीच की जो गैपिंग है वो 1.25 इंच में तैयार करेंगे। इस तरीके से तैयार करने के बाद हम इसमें pin कर देंगे, मतलब pin मार देंगे, जिससे कि हमारा जो पैटर्न है इधर उधर ना हटे। तो pin लगाने के बाद हम इसमें जैसे हमारा पैटर्न कटा हुआ है वैसी मार्किंग कर लेंगे।
निशान लगाने के बाद हम अपनी pin को निकाल देंगे और पैटर्न को भी हटा देंगे और सेम निशान पर हम इसकी कटिंग करेंगे। तो दोस्तों देखिए हमारा कितना बेहतरीन वाला पैटर्न कटकर तैयार हो गया है। तो दोस्तों ये हमारी स्लीव्स है और स्लीव्स की ये हमारी मोरी है। दोस्तों हमने अपने पैटर्न को इसलिए लंबा काटा था ताकि आप Trouser पे या फिर कुर्ती के दामन पे आसानी से बना सकें। अब हम अपनी आस्तीन की मोरी के अकॉर्डिंग इसको काट के तैयार करेंगे। तो अभी हमारा पैटर्न इस तरीके से तैयार हो चुका है जितना हमें अपनी आस्तीन में ज़रूरत है। और अब हमने जो आस्तीन के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है उस पर हम पिनटैक्स बनाएंगे। पिनटैक्स को दोस्तों इस तरीके से बनाना है, आपने इस तरीके से कपड़ा ले लेना है और लेने के बाद इसको एक कोने से मोड़ना है इस तरीके से। ऐसा नहीं कि आप सीधी पिनटैक्स डाल दें। और पिनटैक्स की गैपिंग जो है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ पर हम लगभग आधा इंच की गैपिंग रख रहे हैं। तो देखिए दोस्तों पिनटैक्स डालने के बाद कुछ इस तरह से लुक आ रहा है। इसी तरह हम अपने पूरे कपड़े पर पिनटैक्स तैयार करेंगे। तो ये हमारा पिनटैक्स डालकर पैटर्न तैयार हो गया है। अब हम इस पर क्या करेंगे, जो हमने पैटर्न कट किया है इसको पेस्ट कर लेंगे। तो ये हमने अपने पैटर्न को पेस्ट कर लिया है और इसके बाद पैटर्न के दोनों तरफ से हम एक एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर देंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे कि एक साइड का हमें मार्जिन ऊपर की तरफ फोल्ड करना है तो हल्के हल्के नोचेस लगा लेंगे, जिसकी वजह से हमारा कपड़ा आसानी से ऊपर की तरफ फोल्ड हो जाएगा। तो पैटर्न को हमने फिनिशिंग के साथ फोल्ड कर लिया है। अब हम अपने पैटर्न को आस्तीन में बनाएंगे। कैसे, देखिए ये हमारी आस्तीन है और आस्तीन पे दोस्तों ऑलरेडी उल्टे सीधे का निशान लगाया हुआ है। अगर आप दूसरी वाली स्लीव्स बनाते हैं तो उसमें निशान नहीं होगा, उसमें आप लगा लें। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से अपनी आस्तीन को खोलेंगे और हम अपने पैटर्न को उल्टी साइड पर ही इस तरीके से सेट करेंगे और सेट करने के बाद बुकरम के बराबर बराबर सिलाई को लगाएंगे।
और साथ ही दोस्तों, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी के आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि हमारी जब भी आपके लिए वीडियो आए तो सबसे पहले आपको पता लग जाए। और दोस्तों, अगर आपको design अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। Thank you. और अब इसके बाद दोस्तों थोड़ा थोड़ा मार्जिन छोड़ते हुए हम बाकी मार्जिन की कटिंग कर देंगे। और फिर साथ ही दोस्तों आपको छोटे छोटे नोचेस भी लगा लेने हैं और ध्यान रहे इन नोचेस को लगाते वक्त आपकी जो सिलाई है वो ना कटे। और अब इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपने पैटर्न को इस तरह पकड़ना है और पकड़ने के बाद सीधी तरफ को इस तरीके से टर्न करना है। और टर्न करने के बाद दोस्तों आप इस पर पहले तो फिनिशिंग के साथ प्रेस लगा लें और प्रेस लगाने के बाद आप चाहें तो दोनों तरफ इस तरीके से सिलाई लगा सकते हैं। और वैसे अगर आप इधर की तरफ ना लगाएं तो बेहतर रहेगा, सिलाई फिनिशिंग में आएगी आपकी। और यहाँ की तरफ हम प्रेस लगाकर सिलाई लगाएंगे। देखिए दोस्तों, इस तरीके से अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपकी आस्तीन की जो भी फिटिंग है उसके हिसाब से सिलाई लगा लेनी है। और इसी के साथ दोस्तों हमारा आज का ये खूबसूरत सा design बनकर कंप्लीट हो गया है। दोस्तों आपको हमारा ये design कैसा लगा ज़्यादा से ज़्यादा आप हमें कमेंट करके जल्दी से बताएं। और साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि हम जब भी आपके लिए वीडियो डालें सबसे पहले आपको पता लग सके। Thank you for watching.